Hello friends, first of all good morning. दोस्तों, आप लोग को पता है कि MargdarshanrkClasses आप लोग के लिए, स्पेशली क्लास टेंथ के लिए अभी बात करें तो एसएसटी का भी सेशन आप लेकर आ रहा है। और पिछला जो मैंने बोला था कि ट्रायल वीडियोस है, अगर उसका रिस्पॉन्स सही रहा तो अगला वीडियोस बनाऊंगा। और बहुत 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 धन्यवाद आप लोगों का कि जो आप लोगों ने वो रिस्पॉन्स दिखाया और उस रिस्पॉन्स के बाद ही जब मन गदगद हुआ तो ही ये वीडियोस आपके लिए समर्पित है। अगर इस तरह से आप अपना प्यार बनाए रखेंगे तो मैं आपके लिए वो काम करता रहूँगा, आपकी ज़रूरतों को, रिक्वायरमेंट को अपने सिरे से देखने की कोशिश करूँगा और उन चीज़ों को, आपके समस्याओं को हल के रूप में ये वीडियोस, ऐसे ऐसे वीडियोस लेकर आता रहूँगा। दोस्तों, कुछ बंदे का एक क्वेश्चन आया था कि सर आप टोटली सब्जेक्ट्स, वो जो एसएसटी है, एसएसटी का जैसे कि अभी बात जो कर रहे हैं, चैप्टर्स जो चल रहा है अभी आपका the rise of nationalism in Europe, ये जो चैप्टर्स चल रहा है इसमें आप पहला टॉपिक्स कवर कर रहे हैं क्वेश्चंस के थ्रू, इसको आप डिटेल्स के साथ नहीं लेके जाएंगे। तो दोस्तों ज़रा बताइए, आपसे मेरा क्वेश्चंस है कि बात वही चीज़ अगर क्वेश्चंस के थ्रू की जाए, जो भी चीज़ें वहाँ पे दी गई है, आप एनसीईआरटी निकाल के देख लीजिए, एनसीईआरटी सामने रखिए और उसके थ्रू लाइन बाय लाइन पढ़ने की कोशिश कीजिए और मेरा क्वेश्चन सामने रखिए। अब ज़रा दोनों को समझने की कोशिश कीजिए कि कहीं पे आपका एक भी पॉइंट छूटा है, आपके पास कोई आंसर्स नहीं मिलेगा, कोई ऑप्शंस नहीं मिलेगा कि नहीं कहने का, कोई भी क्वेश्चंस यहाँ पे नहीं छूटेगा। एक एक लाइन आपका एनसीईआरटी का कवर किया जा रहा है थ्रू क्वेश्चंस। यहाँ पे आपको खुश होना चाहिए इस बात से कि क्वेश्चंस भी क्रिएट करके दिया जा रहा है। क्वेश्चंस आपको वहाँ पे क्रिएट करना सोचना पड़ता है कि किस तरह से क्वेश्चंस आ सकता है, लेकिन अगर क्वेश्चंस पहले से ही ये चीज़ें पता होती, होती है कि ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, यहाँ से ये क्वेश्चंस ऐसे अराइज कर सकता है, तो पहली चीज़ तो हमारा सब्जेक्ट जो होता है सब्जेक्टिव तरीके से तैयार होता है और दूसरा क्वेश्चन आंसर के तरीके से भी तैयार होता है। तो किसी तरीके से अगर क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो वो हमारे लिए आसान हो जाता है, क्योंकि हम लोगों ने ऐसे इन क्वेश्चंस के थ्रू ही उन चीज़ों को स्टडी कर रहे होते हैं। तो दोस्तों खुश, उसके लिए टेंशन ना लीजिए, वो हर टॉपिक्स मैं कवर करूंगा। अगर शुरू कर दिया है तो विद डिटेल के साथ जाएंगे और थ्रू क्वेश्चंस ही जाएंगे। एक चीज़ आपको मैं बता रहा हूँ, जो भी जाएंगे थ्रू क्वेश्चंस ही जाएंगे। और मैंने आपको जैसे कि लास्ट CLASSES में भी बताया था कि अबाउट हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चंस के थ्रू आपके इस चीज़ों को रेज करेंगे, इस टॉपिक्स को रेज करने के ऊपर कोशिश करेंगे। और जो आपका, जो आपको लगता था ना कि आपका एसएसटी का, एसएसटी आपका वीकेस्ट सब्जेक्ट है, यकीन मानिए अगर इन चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे तो आपका जो एसएसटी वीकेस्ट सब्जेक्ट था आपका स्ट्रॉन्गेस्ट सब्जेक्ट बनने वाला है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपका एसएसटी साइंस आपका स्ट्रॉन्गेस्ट सब्जेक्ट नहीं होगा, लेकिन अगर जिस तरीके से का कोशिश की जा रही है उस कोशिश को आप अगर एक नया रूप देते हैं, एक नए तरीके से देखते हैं, तो हर सब्जेक्ट आपका स्ट्रॉन्गेस्ट होगा and there is no any subject that will be your weakest. याद रखिएगा हमेशा इस चीज़ों को, क्योंकि सब्जेक्ट हम लोग क्रिएट करते हैं, ये है actually a combination of digits and numbers. Is it clear? तो चलिए बिना देर किए हुए, बिना देर किए हुए इस टॉपिक्स स्टार्ट करते हैं। लास्ट CLASSES में हम लोगों ने तीन क्वेश्चंस सॉल्व किए थे और इस सेशन में हम लोग तीन से चार क्वेश्चंस यहाँ पे रेज करने वाले हैं। जैसे कि आपका स्क्रीन पे काउंट कीजिएगा तो शायद फोर क्वेश्चंस हैं और इन क्वेश्चंस को डिस्कशन के साथ हम लोग स्टडी करते कोशिश करेंगे। तो देर किस बात की, चलिए करते हैं आगाज, हमें जो पढ़ना है आज। और पहले क्वेश्चंस, अगर आज की क्वेश्चंस की सीरीज की बात करते हैं, जो पहला क्वेश्चंस है आज के, जो टॉपिक का वही टॉपिक है The Rise Of Nationalism In Europe का पहला टॉपिक, जिसका नाम है French Revolution and The Idea of Nation. और उसी टॉपिक से हम लोग रेज किए हुए क्वेश्चंस, क्वेश्चन देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन अगर बात करते हैं तो है state two important political and constitutional changes which came in the wake of the French Revolution. दोस्तों अगर याद कर रहे होंगे तो जरा देखिए पिछला क्वेश्चन से रिलेटेड है कि नहीं है। हम लोगों ने अगर, अगर पिछले वीडियोस का सेशन वन का अगर थर्ड क्वेश्चंस देखते हैं तो वहां पे हम लोगों ने बात किया था कि वहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल चेंजेस हुआ था। French Revolution की जब बात की थी वहां पे, तो उसमें कोई एक पॉइंट था जहां पे हम लोगों ने बात की थी कि कॉन्स्टिट्यूशनल और आपका पॉलिटिकल चेंजेस हुआ था। अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि उसका इंपॉर्टेंस बता दीजिए। जरा देखिए तो पिछले वाले से रिलेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। वो हर पॉइंट्स, हर तख्त को लेके जाएंगे, हर तख्त को दरख्त करेंगे। तो कह रहा है कि दो इंपॉर्टेंट चीजें बताइए, इंपॉर्टेंस बताइए, इंपॉर्टेंस क्या है आपका पॉलिटिकल और आपका कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस जो हुआ French Revolution में, उसका इंपॉर्टेंस बताइए। State two important political and constitutional changes which came in the wake of French Revolution. French Revolution में जो चीज दो इंपॉर्टेंट चेंजेस हुआ पॉलिटिकल और आपका कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस, उसका दो इंपॉर्टेंस बताइए।
चलिए, तो इसको आप लिखने का तरीका ध्यान से सुन लीजिए, कैसे लिख सकते हैं। वर्ड्स बढ़ाने हैं ना हमें, वर्ड्स भी बढ़ाने हैं, अगर नंबर्स अगर ज़्यादा मार्क्स आते हैं तो वर्ड्स भी बढ़ाने हैं, इतना से काम थोड़े चलेगा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप लिखना होगा the two important political and constitutional, the important constitutional changes which came in the arise of, which came in the wake of the French Revolution of 1789। French Revolution कब हुआ था? 1789 में। आर उसके बाद बात करेंगे क्या है, पहला पॉइंट्स देख लेते हैं। पहला पॉइंट्स कह रहा है कि French Revolution gave the idea the people the ideas of nation. French Revolution जब आया, French Revolution जब आया मित्रों, तो यहाँ पे एक चीजें हुई। क्या हुई सरकार? तो यहाँ पे आपका राष्ट्र, राष्ट्र की कंसेप्ट लोगों के सामने लाया गया कि आपका एक अपना राष्ट्र होगा जिसपे किसी भी राजशाही तंत्र का दबदबा नहीं होगा, उसका आप खुद निर्वहन करेंगे, उसको, उसके डेस्टिनी को आप खुद अपने हिसाब से चलाएंगे। तो पहली चीज तो ये नेशन का आइडिया दिया लोगों को, ये चीज़ पहले नहीं पता था, पहले बस डेस्पोटिज्म डेस्पोटिज्म तानाशाही तानाशाही चल रही थी। तो ये चीज़ें एक चीज़ हुआ। दूसरी चीज़, transfer of sovereignty from the monarchy to a body of French citizen, that is National Assembly. कह रहा है कि जो सोवरेंटी थी, संप्रभुता थी, उसको आपको मोनार्की से हटा करके, मोनार्की के हाथों से छीन करके लोगों तक, लोगों तक दिया गया, लोगों के हाथों में दे दिया गया। To the body of French citizen, France के नागरिकों के हाथों में क्या किया गया, दे दिया गया। ज-, जैसे कि आपको वहां पे बात करते थे कि आपका जनरल असेंबली का नाम, ये स्टेट जनरल का नाम रखा गया था आपका नेशनल असेंबली। आप नोट कीजिएगा, हर पॉइंट्स आपको वहां पे पिछले वाले क्वेश्चन से वो चीज़ रिलेट होगा, लेकिन ध्यान दीजिएगा मैंने सीरियली स्टार्ट किया है, सीरियली हर पॉइंट्स को, हर लाइन को ध्यान में रखते हुए किया है। तो आपको करना क्या होगा, आपको सीरियली देखना होगा, तब जाके आपको आपका सारा का सारा कंसेप्ट क्लियर होता जाएगा। सो सेशन 1 देखने के बाद ही सेशन 2 देखेंगे, तब जाके बेहतर होगा, हर पॉइंट समझ में आएगा। क्योंकि अब नेशनल असेंबली से आपके मन में क्वेश्चन उठ सकता है क्या है नेशनल असेंबली, तो आपको पता था वहां पे लास्ट क्लास में हम लोग बात किए थे नेशनल असेंबली क्या था। How did the French France benefit from the revolution. अब कह रहा है कि दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि आपको चलिए वो चीज़ ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट चीज़ें थे। दूसरी चीज़ कह रहा है कि फ्रांस को इस आंदोलन से क्या फ़ायदा हुआ, कुछ तो फ़ायदा होगा ना, तभी तो रिवॉल्यूशन हुआ था। रिवॉल्यूशन होने का कुछ तो कुछ फ़ायदा होना चाहिए ना यार, जब तक फ़ायदा नहीं होगा तो रिवॉल्यूशन करने का फ़ायदा क्या है, सिर्फ और सिर्फ नुकसान ही नुकसान होगा, ऐसा नो। तो यहाँ पे जरा देखिए दो पॉइंट्स हमारे पास दिए हुए हैं, इसमें भी लिख सकते हैं the benefits of French revol-, the France get benefited from the revolution by the following two ways. पहली चीज क्या हुआ, पहली चीज यहाँ पे बात करेंगे तो देखने की कोशिश करते हैं, तो क्या करते हैं सर यहाँ पे कि it become a republic. France को क्या फायदा हुआ, तो फ्रांस रिपब्लिक बन गया, गणतंत्र बन गया, जहां पे संवैधानिक रूप से सारे के सारे चीज काम होने लगे लोगों के हिसाब से। Right to vote was given to all males, सारे इंसानों को, सारे मेल लीडर्स को, सारे मेल, मेल जेंडर को आपका राइट टू वोट दिया गया। मतलब सफरेज, सफरेज का मतलब जानते हैं ना, राइट टू वोट, मतलब ये चीज अधिकार सारे लोगों को दिया गया। पहले क्या था, कुछ लोगों को दिया गया था, सारे लोगों को नहीं। अब ऑल मेल्स, अब क्या था, सारे मेल्स को क्या गया था, राइट टू वोट दिया गया। इतना क्लियर? चलिए दूसरा पॉइंट्स क्या बात करते हैं यहाँ पे। पहला आपका रिपब्लिक हुआ, रिपब्लिक होने के साथ साथ आपका राइट टू वोट सारे इंसानों को दिया गया, अब पार्टिकुलर ग्रुप को नहीं दिया गया। तीसरा चीज क्या है, right to work was guaranteed to all. अब काम, काम का अधिकार, कार्य का अधिकार, मतलब जो कार्य है, जो काम मिल रहा था सारे लोग को देने की गारंटी की गई, वादे किए गए। मतलब right to work was guaranteed to all, सारे लोगों को काम करने के लिए देने को कहा गया है। तो ये चीज़ें सर बहुत अपने अपने, अपने आप में बहुत बड़ा मायने रखता है। ये सुनो, तो इसको फायदा हुआ ना इस रिवॉल्यूशन से, फायदा हुआ कि नहीं फ्रांस को, बहुत बड़ा फायदा हुआ है कि नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what fuelled the French revolutionary wars, give two reasons. चलिए आपको फ्रेंच रिवॉल्यूशन से आपका फायदा हुआ, फ्रांस को फायदा हुआ। फ्रांस रिवॉल्यूशन में आपका दो इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस हुआ था। तो कह रहा है कि क्या ऐसी चीजें थी, क्या ऐसी चीजें थी जो फ्रेंच रिवॉल्यूशनरी वॉर को हवा दिया, मतलब किसकी वजह से फ्रेंच रिवॉल्यूशनरी वॉर हुआ, क्या चीजें थी वहां पे जिसकी वजह से ये चीजें को फ्रेंच रिवॉल्यूशन का रूप लिया, उसका रीजंस बताइए। तो जरा देखिए यहाँ पे रीजंस की बात भी कर लेते हैं, इसको भी आप इंक्रीज करके लिख सकते हैं। The facts और the following are the ये reasons that fuelled the French revolutionary wars are. पहली चीज है पॉइंट्स, हम लोग पॉइंट्स की बात करें, हम मैंने यहाँ पे वही चीजें लिखी है जो चीजें इंपॉर्टेंट चीजें हैं। आप नंबर, आपको ये क्या बोलते हैं, आपका वर्ड्स इंक्रीज करना आपकी बात, बस की बात है। Revolutionary missions, revolutionary missions to liberate the people of Europe from despotism. Despotism का मतलब होता है तानाशाही। डेस्पोटिज्म का मतलब होता है, अगर बात करते हैं आप लिख सकते हैं यहाँ पे, डेस्पोटिज्म का मतलब होता है तानाशाही। डेस्पोटिज्म का मतलब होता है तानाशाही। डेस्पोटिज्म का मतलब होता है तानाशाही। चलिए क्या कह रहा है सर यहाँ पे, बात पल्ले पड़ी, बहुत अच्छी चीजें लिखा हुआ है। Revolutionary mission to liberate the people of Europe from despotism. वहां पे क्रांतिकारी मिशन चल रहा था, किस लिए चल रहा था? यूरोप में चल रहा होगा तभी तो बात कर रहा है यूरोप में। यूरोप में फ्रेंच रिवोल्यूशनरी मिशन चल रहा था, जिसका मिशन क्या था कि आपको डिस्पोटिज्म से लोगों को छुटकारा दिलाना। जो तानाशाही वहां पे थी, पहले तानाशाही थी यूरोप में, तानाशाही थी, तो उस तानाशाही से वहां के लोगों को छुटकारा दिलाना, वहां के लोगों को क्या करना, छुटकारा दिलाना। और यही चीज इसके लिए आपका रिवोल्यूशनरी मिशन चल रहा था। मतलब कहने का मतलब क्या, to help other people of Europe become nations. मतलब वहां पे ऐसी, ऐसी क्रांतिकारी चीजें चल रही थी, ऐसे क्रांतिकारी मिशन चल रहा था जिससे लोगों को, यूरोप के दूसरे लोगों को भी एक राष्ट्र बनाने के लिए, राष्ट्र, एक राष्ट्र घोषित करने के लिए वो काम चल रहा था। To help other people of Europe, Europe के दूसरे लोगों को मदद करने के लिए बिकम नेशंस, ताकि वो राष्ट्र बना सके। मतलब ये चीज़ें चल रही थी जिसकी वजह से आपका ये चीज़ें, एक, एक फैक्ट ये निकला। दूसरी चीज़ें हैं setting up of Jacobin clubs in different cities, setting up of Jacobins club, setting up of Jacobins, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जैकोबिन्स क्लब्स, आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैं आपको अंडरलाइन करते जा रहा हूँ। ये जैकोबिन्स क्लब सर आप कहाँ था? जैकोबिन्स क्लब याद कीजिए नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा था, French Revolution जब आप पढ़ा था तो वहां पे जैकोबिन क्लब्स के बारे में था। तो कह रहा है कि जैकोबिन्स क्लब का सेटिंग किया गया था कि in different cities of Europe by students and members of educated middle class. देखिए बात पूरी तरह से पत्ते से समझ में आ गई। क्या कह रहा है सर? कह रहा है कि यूरोप के अलग-अलग क्षेत्रों में, अलग-अलग नगरों में, अलग-अलग शहरों में छात्रों और मिडिल क्लास से शैक्षिक मध्य वर्ग, मतलब कि वो मिडिल क्लास जो जिसको नॉलेज थी, मतलब डॉक्टर्स, लॉयर्स, ये जा रहे सारे के सारे जो थे ना, इन लोगों के द्वारा जैकोबिन क्लब का सेटिंग किया जा रहा था, जैकोबिन्स क्लब का स्थापना की जा रही थी। और ये किसके लिए? ताकि यूरोप के जो दूसरे देश हैं, दूसरे जो दो लोग हैं, उनको भी राष्ट्र, उनका भी एक अपना राष्ट्र होना चाहिए। मतलब कि डिस्पोटिज्म से वो तंग आ चुके थे, तानाशाही से वो तंग आ चुके थे, तानाशाही वो उनको पसंद नहीं था और वो भी चाहते थे कि वहां पे भी हमारे लिए भी क्या हो, आपका, आपका नेशंस हो, एक यूनाइ-, एक फ्री नेशंस हो जहां पे हमारी सारी चीजें चले, मतलब कि किसी के दबाव में, दबदबा में ना रहे, संवैधानिक रूप से सारे के सारे काम किए जाएं।
तो ये चीजें जो दोनों चीजें थी आपका, ये दोनों हवा दी French Revolution के, और इसी के वजह से आपका French Revolution हुआ। मेन इंपॉर्टेंट चीज है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका दिख रहा है। एक क्वेश्चन लास्ट में आप जरा देखने की कोशिश कीजिएगा, तो what steps did the French revolutionaries take the take to create a sense of collective identity among the French people. कह रहा है कि ऐसा क्या स्टेप लिया गया फ्रेंच रिवोल्यूशनरीज, रिवोल्यूशनरीज ने, फ्रेंच रिवोल्यूशनरी ने, फ्रांस के क्रांतिकारियों ने क्या ऐसे, क्या ऐसे कदम उठाए ताकि फ्रांस के लोगों के बीच में एक कलेक्टिव आइडेंटिटी क्रिएट हो जाए। मतलब कि सारे लोगों के बीच में एक, एक ऐसी चीजें, एक ऐसी चीजें पनप जाए जिससे लोगों को एक दूसरे से जोड़े, कोई ऐसा चीज क्रिएट हो जाए, कलेक्टिव आइडेंटिटी, एक पहचान क्रिएट हो जाए जिससे सारे लोग एक साथ जुड़ जाएं। अब याद कीजिए सर, ये क्वेश्चंस हम लोगों ने कहीं ना कहीं देखा था लास्ट CLASSES में। अगर बात करते हैं तो ये चीजें हम लोगों ने देखा था, जिसमें हम लोगों ने तीन पॉइंट्स दिखा था, थ्री या टू पॉइंट्स हम लोगों ने देखा था वहां पे। क्वेश्चन नंबर शायद टू था या फिर मुझे वो क्वेश्चन नंबर याद नहीं है, देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर शायद टू था, उसमें दो, दो पॉइंट्स के बारे में बात की गई थी। लेकिन ये क्वेश्चन अगर बात करते हैं तो एनसीईआरटी का एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर टू है, मतलब चैप्टर के जो लास्ट में एक्सरसाइज है, उस एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन नंबर देखिएगा तो यही है आपका, यही क्वेश्चन है। और उसमें अगर ऐसे क्वेश्चन पूछ देता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, चार से पांच पॉइंट आपको लिखना पड़ेगा। चार से पांच पॉइंट क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। और चार से पांच पॉइंट्स क्या है, तो तीन पॉइंट्स तो वहां पे हम लोगों ने देखा था, दो पॉइंट्स मांगा था, तीन पॉइंट्स हम लोगों ने देखा था, दो पॉइंट्स मांगा था, तीन पॉइंट्स देखा था, तो वो तीन पॉइंट्स आप देख लीजिएगा। और उसके बाद तीन पॉइंट्स यहां पे मैं बता रहा हूं जो चीजें वहां पे हुई थी, जो चीजें वहां पे हुई थी, और यही चीजें यही आपने लिख लेना है। पहली चीज यहाँ पे बात करते हैं, तीन पॉइंट्स आपको लिखने के बाद वो जहां पे हम लोगों ने बात की थी कि ये आपका नए नए आपका क्या गया, आपका नए नए प्रार्थना गीत बनाए गए, कंपोज किए गए, आपका सैनिकों के लिए आपका उत्सव समारोह बना, मनाया जाने लगा, और ये आपके क्या बोलते हैं आपका ये, ये सारा का सारा काम किया जाने लगा, किसके लिए, सारा का सारा काम किया जाने लगा राष्ट्र के नाम पे। तो ये तीन पॉइंट्स वहां पे मुझे याद है, तीनों पॉइंट्स मैंने बताया था। और उसके बाद तीन पॉइंट्स और जो चीजें था यहाँ पे पूरा का पूरा पूछ रहा है कौन कौन से स्टेप्स लिया था, तो जरा ध्यान से सुनिएगा। तीन स्टेप तो वहां पे था, तीन स्टेप्स बात किया था वहां पे, और दो स्टे-, दो स्टेप यहाँ पे बात कर रहा हूं और एक स्टेप और हम लोग लिखेंगे। एक है आपका, उसके बाद की बात करें तो centralised administrative system practising uniform laws for all citizens within the territory was set up. कह रहा है क्या, एक प्रशासनिक सेवा सेंट्रलाइज्ड, केंद्रीकृत। सेंट्रलाइज्ड का मतलब अगर बात करते हैं तो केंद्रीकृत, केंद्रीकृत का आने का मतलब कि एक ऐसा नहीं कि स्टेट वाइज नहीं, स्टेट वाइज नहीं, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम हो जिसमें यूनिफॉर्म लॉ हो, समान अधिकार, समान कानून हो, सबके लिए समान, फॉर ऑल, जिसके जो समान कानून सारे लोगों पे लागू करे। With in its territory was setup, अपने टेरिटरी में, टेरिटरी के अंदर समान नियम, समान कानून सारे लोगों पे, सारे सिटीजन्स पे, चाहे वो आपका अरिस्टोक्रेसी के हो या फिर आपका मिडिल क्लास के हो या फिर किसी और क्लासेस के हो, तो इन सारे लोगों पे एक, एक तरह का एक ऐसा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम एस्टैब्लिश हो, सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम एस्टैब्लिश हो, जो क्या करे, यूनिफॉर्म लॉ सारे लोग के लिए लाए। क्लियर? दूसरी चीज, internal custom duties and dues were abolished. यहां पे क्या किया गया, इंटरनल जो कस्टम ड्यूटीज था ना सर आपका, इंटर कस्टम ड्यूटीज के मतलब मैं बताता हूं कि एक देश से जब दूसरे देश में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता है, जब सामान आता जाता है तो वहां पे टैक्स लगता है। लेकिन इंटरनल यहाँ पे कस्टम ड्यूटी लिखा है, मतलब कि एक राज्य से दूसरे राज्य में भी जब जाता था तो वहां पे टैक्स लगता था, कर लगता था, एक्स्ट्रा सेल, इनडायरेक्ट टैक्स बोलते हैं इसको, और वो चीज़ लगता था। तो उसको और क्या किया, जो भी कर थे, बाकी जो चीज़ें थी, दोनों को क्या किया गया, एबॉलिश कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। और उसके साथ साथ and uniform system of weights and measures were adopted, और सर नाप तौल का जो ना एक यूनिफॉर्म सिस्टम अडॉप्ट किया गया। जैसे कि अब बात करते हैं ना, पहले क्या था, केजी और सवा सेर और ये चीज़ सेर थल चलता था, तो होता क्या था ना, यहाँ पे कुछ और होता था और वहाँ पे कुछ और वेट होता था, तो एक यूनिफॉर्म वेट और सिस्टम को वो चीज़ कर लिया गया। जैसे कि बात करते हैं अभी, अभी अगर फिजिक्स केमिस्ट्री आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पे एसआई यूनिट का यूज़ किया था। तो एसआई यूनिट जो होता है ना सर आपका, जैसे वेट के लिए किलोग्राम होता है, तो ये चीज़ें हर जगह पे एक केजी का, एक केजी यहाँ पे जो चीज़ें मिलेगा वही चीज़ें एक केजी वहाँ पे, तो दोनों समान होगा। ऐसी नहीं होती है कि यहाँ पे ज़्यादा वहाँ पे वो कम। तो पहले वो चीज़ें यूनिफॉर्म सिस्टम नहीं था, वहाँ पे देने के लिए कुछ और लेने के लिए कुछ और था, लेकिन अब यहाँ पे क्या हो गया, यूनिफॉर्म सिस्टम लागू किया गया, जिसमें आपका क्या होगा, आपका समान चीज़ें, ये uniform system, uniform system of weights and measures were adopted. मतलब एक यूनिफॉर्म सिस्टम वेट्स और नाप तोल का एक यूनिफॉर्म सिस्टम को क्या किया गया, अडॉप्ट किया गया। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, लास्ट वाला जो पॉइंट्स है, लास्ट वाले पॉइंट्स को भी हम लोग देख लेते हैं कि इसमें क्या वो चीज़ें इंपॉर्टेंस रोल प्ले करता है। तो सर आपको बता दूं कि अगर बात करें फ्रांस में, फ्रांस की राजधानी पेरिस है, आपको पता होगा। फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस। तो पेरिस में सर, पेरिस की में एक भाषा बोली जाती थी फ्रांस, ये फ्रेंच। पेरिस में एक फ्रेंच भाषा बोली जाती थी और, और भी बहुत सारी भाषाएं बोली जाती थी। और फ्रांस में न जाने कितने लैंग्वेज बोले जाते थे, रीजनल लैंग्वेज बहुत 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 बोले जाते थे। तो उन सारे रीजनल लैंग्वेज को, डायलेक्ट, डायलेक्ट्स को, रीजनल डायलेक्ट्स को क्या किया गया, आपका डिस्करेज किया गया। उन सारी चीज़ों को खत्म करके एक लैंग्वेज लाया गया, एक यूनिक लैंग्वेज लाया गया जो कि आपका पेरिस में बोला जाता था, जिसको बोलते हैं फ्रेंच। और वो सारे पूरा का पूरा यूरोप के लिए, पूरा का पूरा सर फ्रांस के लिए एक लैंग्वेज के रूप में इस्टेब्लिश किया गया। मतलब लिख सकते हैं यहाँ पे, क्या लिख सकते हैं सर, क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, रीजनल। इसके बाद आप लिखिएगा यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, अगर वहां से तीन पॉइंट्स उधर से लिख लेते हैं, तीन पॉइंट्स इधर से हो तो हो जाएगा आपका छह पॉइंट्स। तो regional dialects were discouraged, regional dialects were discouraged. तो हुआ क्या सर, अब रीजनल डायलेक्ट्स को क्या किया गया, डिस्करेज किया गया। तो अब चीजें क्या होगी यहाँ पे बता सकते हैं आप? अब चीजें यहाँ पे रीजनल डायलेक्ट्स को क्या किया गया, डिस्करेज, ये डिस्करेज किया गया, हटा दिया गया। तो अब किया क्या जाने लगेगा यहाँ पे, बहुत आसान तरीके से, अब बहुत आसान भाषा में बात करेंगे तो आपका जो स्पोकन, आपका जो था French, that is spoken in, that was spoken, that was spoken in, that was spoken in Paris. जो पेरिस में बोला जाता था, जो भाषा पेरिस में बोला जाता था फ्रेंच, उसको क्या गया था, वाज एडॉप्टेड एज, अडॉप्ट किया गया था एज the, सारे लोग के लिए वही चीजें अडॉप्ट किया गया था as the common language, was the adapted for common language of the nation. ये एक पॉइंट्स आपका रहा, लास्ट पॉइंट्स। क्या किया गया था सर, चार छह पॉइंट्स वहां पे देखा था, तीन पॉइंट्स हमने सेकंड, सेकंड चेक क्वेश्चंस में देखा था। मैंने ये क्वेश्चंस बताने की जरूरत क्यों समझी, क्योंकि अगर आपसे ये ना लिखा कि एक पॉइंट्स दो पॉइंट्स और पाँच नंबर का क्वेश्चन आ गया तो दो पॉइंट्स में लिखेंगे तो बेशक वो चीज़ नंबर नहीं मिलेगा पूरा, पाँच नंबर्स तो नहीं मिलेगा डेफिनेटली, वो चीज़ क्रिएट है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो जो सेकंड क्वेश्चन में हम लोगों ने जो सॉल्व किया वो तीन पॉइंट्स वहां से देखेंगे, वो पॉइंट्स और ये तीन पॉइंट्स, तीनों चीज़ों को लिखेंगे तो जाके आपका पहली चीज़ तो एग्जामिनर्स को इंप्रेस करना है, तो एग्जामिनर्स इंप्रेस होगा तो नंबर्स आपके फुल में फुल मिलेंगे। सो ये चीज़ हमारे रहे आज के चार क्वेश्चंस। कैसे लगा ये चीज़ बताइएगा ज़रूर, और इंतज़ार रहेगा हमारे आपके रिस्पॉन्स का। जितना जल्दी रिस्पॉन्स, जितना ज़्यादा वो चीज़, अगला वीडियोस बहुत ही जल्द आने वाला है। So it's all for today. Thank you class, have a nice day, stay healthy, stay life, stay happy forever. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए और खुद को खुश रखिए। Thank you so much for your participation. Thank you sir.